जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को B H U B S C entrance exam की तैयारी करा रहा हूँ और आपकी बहुत अधिक डिमांड थी कि सर आप Sample paper अपलोड कीजिए, तो पिछले दो दिनों में मैंने बायो से रिलेटेड Sample paper अपलोड कर रखा है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए जो Sample paper लेकर आया हूँ बहुत ही अच्छा Sample paper है और इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो पूछे गए हैं। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, हर एक पॉइंट हर एक क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करते चलूँगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। The intermediate involve in S N one reaction is. तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा इंटरमीडिएट कंपाउंड है जो कि एस एन वन रिएक्शन देता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर कार्बोकैटायन, जिसे हम कार्बोनियम आयन भी कहते हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं सी एस थ्री के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज है जो कि एक कार्बोकैटायन है। अब कार्बोकैटायन का एस एन वन रिएक्शन देने का कारण क्या होता है, क्योंकि इनमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं जिसके कारण ये डायमैग्नेटिक होते हैं और इनमें एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन पाया जाता है। तो कभी-कभी हाइब्रिडाइजेशन से भी क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। तो यहाँ पर इससे दो तीन पॉइंट पूछे जाते हैं जिसको मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, three classes of alcohol may be distinguished by. तो अल्कोहल के तीन प्रकारों में प्रभेद किया जा सकता है। तो आपको बताना है कि कौन सी ऐसी अभिक्रिया होती है जिसमें कि हम पता लगा लें कि दिया गया जो अल्कोहल है वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है या फिर टर्सरी है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो ध्यान दीजिएगा, जब भी हम प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो वहाँ बनता है एल्डिहाइड। वहीं अगर हम सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो वहाँ हमारा बनता है कीटोन। तो सेकेंडरी अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से बनता है कीटोन। वही बात करें हम टर्सरी अल्कोहल की, टर्सरी अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से बनता है एल्कीन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ऑक्सीडेशन के द्वारा अलग-अलग रिएक्शन मिल रहे हैं, अलग-अलग प्रोडक्ट मिल रहे हैं। प्राइमरी अल्कोहल से एल्डिहाइड, सेकेंडरी अल्कोहल से कीटोन और टर्सरी अल्कोहल से एल्कीन। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है पहला ऑक्सीडेशन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, द कार्बोलिक एसिड इज. तो आपको बताना है कि कार्बोलिक अम्ल है। तो फिनॉल को कार्बोलिक अम्ल बोला जाता है। तो राइट ऑप्शन है option four C six H five O H. तो एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड के जो कॉमन नेम है वो पूछे जाते हैं। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, जैसे यहाँ पे कार्बोलिक एसिड दिया है और एक होता है कार्बोनिक एसिड। तो कार्बोलिक एसिड और कार्बोनिक एसिड में डिफरेंस है। तो अगर हम बात करें कार्बोनिक एसिड की तो उसका फार्मूला होता है H two C O three, जो कि एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। तो दोनों में डिफरेंस है, आप इसको याद रखिएगा और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 29 है the mechanism of dehydration of an alcohol to give an alkene involve formation of. तो आपको बताना है कि एल्कीन प्राप्त करने के लिए अल्कोहल निर्जलीकरण प्रक्रिया में निम्न में से किसका बनना सम्मिलित है। तो अल्कोहल से एल्कीन प्राप्त करने की जो निर्जलीकरण प्रक्रिया है उसमें जो इंटरमीडिएट कंपाउंड यूज़ करते हैं वो है कार्बोनियम आयन। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। तो स्टूडेंट जितने भी आपके थ्योरी वाले पोर्शन है आप उनको याद कर सकते हैं, ये चीज़ याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, which of the following is an example of condensation polymer. तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संघनन बहुलक का उदाहरण है। तो दोस्तों बहुलक से जुड़े हुए टेस्ट सीरीज में मैंने इस तरह के क्वेश्चन दे रखे हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने दे रखा है, बहुत ही अच्छा वीडियो है, आप उसको ज़रूर देखें। तो यदि हम बात करें संघनन बहुलक की तो इसमें आता है नायलॉन 610, इसके अलावा नायलॉन सिक्स सिक्स, नायलॉन सिक्स, इसके अलावा आता है डेक्रॉन और टाइलिन। तो ये सभी एग्जाम्पल हैं आपके कंडेंसेशन पॉलीमर के। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है नायलॉन 610। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है primary alcohol are oxidise to aldehyde by. तो आपको बताना है कि प्रारंभिक अल्कोहल समूह किसके द्वारा ऑक्सीकरण से एल्डिहाइड में परिवर्तित होते हैं। तो याद रखिएगा कि जब भी प्राथमिक अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होता है तो वो पहले एल्डिहाइड में फिर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होता है। परंतु यहाँ पर पूछा है कि उसको कन्वर्ट करना है, मतलब कि प्राथमिक अल्कोहल को कन्वर्ट करना है सिर्फ एल्डिहाइड में। तो इसका सिर्फ एक एग्जाम्पल है जो कि है पी सी सी, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर पिरिनिडियम क्लोरोक्रोमेट। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है a strong base can abstract an alpha hydrogen from. तो आपको बताना है कि एक उच्च क्षमता वाला क्षार अल्फा हाइड्रोजन को निकालता है। तो पहले क्वेश्चन में क्या पूछा है मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पे बताया रहा है कि कोई एक स्ट्रॉन्ग बेस है जो कि अल्फा हाइड्रोजन को हटाता है। अब अल्फा हाइड्रोजन पाया किसमें जाता है? फंक्शनल ग्रुप में पाया जाता है। तो आइए पहले जानते हैं कि अल्फा हाइड्रोजन होते क्या हैं। तो जैसा कि हमारे पास एसीटोन है, एसीटोन का फार्मूला क्या होगा? C S three C O C S three. तो यहाँ पर हमारा फंक्शनल ग्रुप है सी ओ यानी कि कीटोन, और फंक्शनल ग्रुप का जो पड़ोसी कार्बन होता है उस पर जो हाइड्रोजन होते हैं उसको हम बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन। तो आपने समावयता में पढ़ा होगा चलावयता, टॉटोमेरिज्म, तो उसमें आपने देखा होगा कि जो अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो मूव करके चले आते हैं कीटोनिक ग्रुप के ऑक्सीजन के पास। तो अब ये किस में कन्वर्ट हो जाता है? तो ये बदल जाता है C S three C O H double bond C H two, यानी कि ये कीटोन से कन्वर्ट हो गया इनॉल फॉर्म में। अब इसे इनॉल क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर आप डबल बॉन्ड और अल्कोहल दोनों हैं। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा कि जो कीटोन है और कीटोन से जुड़े हुए जो पड़ोसी हाइड्रोजन है उसको हम बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन, जो कि बेस के थ्रू रिएक्ट करते हैं और कंपाउंड से रिप्लेस हो जाते हैं, यानी कि वहाँ से निकल जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी कीटोन।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है। ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और बहुत बार रिपीट हुआ है, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा और अच्छे से इसको समझिएगा। क्वेश्चन है, the reaction among the primary amine chloroform and few drops of alcoholic K O H is known as. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट कार्बेलामाइन रिएक्शन। तो इस क्वेश्चन में जो पूछा गया है या आमतौर पे इससे जो क्वेश्चन पूछा जाता है उससे पूछा जाता है कि कार्बेलामाइन रिएक्शन कौन देता है। तो याद रखिएगा केवल प्राइमरी एमीन ही कार्बेलामाइन रिएक्शन देते हैं, बाकी आपके जो सेकेंडरी और टर्सरी एमीन है वह यह अभिक्रिया नहीं देते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, benzene diazonium chloride react with hypophosphoric acid to form. तो आपको बताने की क्या बनता है जब बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड हाइपोफॉस्फोरस अम्ल से अभिक्रिया करता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकेंड बेंजीन। तो इस अभिक्रिया में बेंजीन बनता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, the number of alpha and beta particle emitted in the nuclear reaction. तो यहाँ पर रिएक्शन दिया गया है और आपको बताना है कि इनमें कितने अल्फ़ा और बीटा पार्टिकल निकलते हैं। तो आइए मैं पहले आपको बता दूं कि कैसे हम ज्ञात करेंगे कि अल्फ़ा पार्टिकल कितना निकला हुआ है, इसके लिए फार्मूला क्या है। तो ऊपर जो लिखा है वो है एटॉमिक मास। तो एटॉमिक मास में जो चेंजेस हो रहे हैं यानी कि द्रव्यमान संख्या में परिवर्तन बटे चार। तो हम फार्मूला लिख सकते हैं कि अल्फ़ा पार्टिकल का संख्या बराबर हो जाएगा changes in atomic mass upon four. तो इस फार्मूले का यूज़ करके हम जो नंबर ऑफ़ अल्फ़ा पार्टिकल निकले हुए हैं उनको ज्ञात कर सकते हैं। आइए अब देखते हैं बीटा के लिए क्या यूज़ करेंगे। टू इंटू अल्फ़ा माइनस, इसके बाद लिखेंगे चेंज इन एटॉमिक नंबर। तो बीटा के लिए हमारा फार्मूला होगा two into alpha minus change in atomic number. Atomic number को हम जेड से डिनोट करते हैं। तो ये फार्मूला आप नोट कर लीजिए, ये फार्मूला आपके फिजिक्स में भी आता है और केमिस्ट्री में भी आता है। तो आपके मॉडर्न फिजिक्स में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं कि हम कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हम पहले बात करते हैं अल्फ़ा पार्टिकल की। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एटॉमिक मास में जो चेंजेस आ रहे हैं वो आ रहे हैं दो सौ अट्ठाईस माइनस दो सौ बारह। तो टोटल चेंज आ रहा है सोलह का। तो सोलह बटे चार करेंगे तो हमारा आ जाएगा आंसर फोर, मतलब यहाँ पर फोर अल्फ़ा पार्टिकल निकल रहे हैं। वही बात करें बीटा की तो टू इंटू अल्फ़ा पार्टिकल का नंबर है फोर माइनस, अब यहाँ पर एटॉमिक नंबर में चेंजेस क्या आ रहे हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं नब्बे से हो जा रहा है तिरासी, यानी कि सात का चेंजेस आ रहा है, तो माइनस सेवन करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा वन बीटा। तो इस तरह से फोर अल्फ़ा और एक बीटा पार्टिकल यहाँ पर निकल रहा है। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपके बोर्ड के एग्जाम में भी पूछा हुआ है और रिपीटेड क्वेश्चन है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा हुआ है, तो आप इसको नोट करिएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पर दो इक्वेशन दिए गए हैं और दोनों इक्वेशन में संबंध पूछा हुआ है केपी का। तो केपी इक्वल टू हम सभी जानते हैं कि आंशिक दाब होता है बटे में, चाहे ऊपर है चाहे नीचे, बस यहाँ पे अंतर होता है, ऊपर प्रोडक्ट होते हैं, नीचे रिएक्टेंट होता है। तो अगर हम पहले वाले रिएक्शन के लिए देखें N O two plus half O two का square N O two O five. तो इसके लिए अगर हम के पी निकालें तो इसके लिए जो के पी आएगा वो आएगा आपका K P equal to N two O five बटे में आ जाएगा आपका एन ओ टू, फिर मल्टीप्लाई करेंगे उसके बाद आ जाएगा आपका ओ, ओ के ऊपर पावर हाफ, और यहाँ पे पी से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि प्रेशर है। तो आप पी से मल्टीप्लाई करिए या ना करिए कोई मतलब नहीं है। अब आइए चलते हैं अगले इक्वेशन की ओर। तो अगले इक्वेशन में देखेंगे अगर हम उसको के पी डैश मान लेते हैं तो के पी डैश के लिए करेंगे तो ये चीज़ जो नीचे है वो ऊपर चली जाएगी और ऊपर वाली चीज़ें नीचे आ जाएंगी। आप रिएक्शन में देख सकते हैं कि जस्ट इसका अपोजिट है। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके देखेंगे कि जो के पी है और के पी डैश है इनमें रिवर्स रिलेशन है और वो भी रूट का। तो हमारा जो राइट ऑप्शन आएगा, आप मतलब इसको सॉल्व करिएगा, आप लोगों ने अगर पढ़ा है तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका राइट ऑप्शन आएगा ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों आज के पार्ट में इतना ही, मिलते हैं अगले पार्ट में। जो बाकी बचे हुए क्वेश्चन है उनको हम सॉल्व करेंगे और इस तरह के जो Sample paper है मैं अपलोड करता रहूँगा, आप इनको ज़रूर सॉल्व कीजिए और आप देखिए कि आपकी तैयारी कितनी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं बाकी बचे हुए क्वेश्चन के साथ अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।